Nilos Unisex Salon and Academy, opposite Badr Vidyalaya, Vaishali Nagar, Ajmer. International Watches Collection by Minutes to Style, Martindale Bridge, Ajmer. Astron Unisex Salon, Kacheri Road, Ajmer. Salon जो आपको देता है स्टाइल।
जय हिंद, मैं ललित खत्री और आप देख रहे हैं MTTV INDIA. अब बात बैंक में रखे आपके पैसे की। अगर आपको लगता है कि बैंक में जमा आपकी रकम सुरक्षित है तो आप यहाँ गलत हैं और आपकी इस गलती को सुधारने के लिए हम आपके लिए कुछ महत्वपूर्ण जानकारी लाए हैं। MTTV INDIA को प्राप्त सूचना के मुताबिक बैंक में आप चाहे कितना भी रुपया रख लें, लेकिन बैंक अगर डूबा तो समझो आपका पैसा भी डूबा। लेकिन बैंक डूबने की स्थिति में आपको आपके खाते से सिर्फ 1 लाख रुपए ही प्राप्त होंगे। जी हां, सिर्फ 1 लाख रुपए। दरअसल एक संस्था DICGC यानी deposit insurance and credit guarantee corporation, जिसके तहत अभी बैंक में जमा राशि पर हर ग्राहक को 1 लाख रुपए का इंश्योरेंस कवर मिलता है। इसका मतलब यह है कि अगर किसी बैंक में कस्टमर ने अपने अकाउंट में 10 लाख रुपए जमा किए हैं और किसी कारणवश वह बैंक डूबता है तो कस्टमर को मात्र 1 लाख रुपए मिलने की गारंटी होती है। मतलब साफ है कि आपके बैंक में चाहे कितने भी रुपए जमा हो, बैंक के किसी भी कारणवश डूबने पर आपको अधिकतम 1 लाख रुपए ही वापस मिलेगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि जमा बीमा कवर की अधिकतम सीमा में आखिरी बड़ा बदलाव उन्नीस सौ तिरानवे में उदारीकरण के शुरुआती वर्षों में किया गया था, जब बचत से सावधि जमा तक सभी जमाओं का बीमा कवर तीस हजार रुपये से बढ़ाकर 1 लाख रुपए कर दिया गया था। इसका उद्देश्य जमाकर्ताओं को यह सुविधा प्रदान करना था कि बैंक के बस्ट होने की स्थिति में 1 लाख रुपए तक की जमा राशि सुरक्षित रहे। हालांकि 26 साल के बाद उच्च बीमा कवर के प्रावधान वाले कानून के बावजूद सीमा को फिर से संशोधित नहीं किया गया है। जमा बीमा कवर 1968 में 5,000 रुपए की सीमा के साथ शुरू हुआ था। यह 1970 में 2 साल बाद 10,000 रुपए तक संशोधित किया गया था। अगला संशोधन 1976 में छह हजार, छह साल बाद 20,000 रुपए हुआ और चौथा संशोधन 1980 में 30,000 रुपए हुआ। वहीं जानकारी के मुताबिक जो बैंक होते हैं वो deposit insurance and credit guarantee corporation DICGC को 1 लाख रुपए के डिपॉजिट के लिए 100 रुपए का मामूली प्रीमियम देते हैं। दिलचस्प बात यह है कि DICGC अधिनियम की धारा 16(1 निगम को केंद्र सरकार की मंजूरी के साथ सीमा बढ़ाने का अधिकार देती है, लेकिन अभी तक किसी ने भी ये सीमा बढ़ाने के बारे में नहीं सोचा है।